नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल गोपाल स्टडी पॉइंट में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के प्रैक्टिस सेट नंबर फोर का। और दोस्तों इससे पहले हमने तीन प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं और यदि आपने उन प्रैक्टिस सेट को नहीं देखा है तो आप अपने स्क्रीन को टच करके, मोबाइल के स्क्रीन को टच करेंगे तो आपको टॉप राइट कॉर्नर पर एक आई का बटन, इस टाइप का एक आइटम आई का बटन दिखाई देगा और उस आई के बटन को आप यदि प्रेस करेंगे तो आप वहाँ से मेरे बाकी के प्रैक्टिस सेट और complete video child development and pedagogy, science, mathematics, Hindi और इन्वायरमेंटल की आप वहां पर सभी वीडियो को देख सकते हैं और दोस्तों अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं और जल्दी से जल्दी अपना रिवीजन कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप यहाँ पर जो राइट बॉटम कॉर्नर है यहाँ पर आपको एक सब्सक्राइब नाउ का सिंबल दिखाई देगा। आप यदि उस सिंबल को प्रेस करेंगे तो वहाँ पर जाकर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो चलिए दोस्तों विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम शुरू करते हैं अपना प्रैक्टिस सेट। जैसा कि क्वेश्चन नंबर वन दिया है, प्रतिभावान छात्र अपनी क्षमता को कब पहचानते हैं? जो प्रतिभावान छात्र हैं वे अपनी क्षमता, अपनी कैपेसिटी को कब पहचानते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, और डी में दिया है जब वे दूसरे विद्यार्थियों से सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अध्यापक का मुख्य उत्तरदायित्व क्या है? क्या मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक टीचर की? तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों अगेन ऑप्शन नंबर डी, और डी में दिया है विद्यार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों के अनुसार अधिगम के अवसर प्रदान करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अधिगमकर्ता के आत्मनियम से क्या तात्पर्य है? जो अधिगम करता है उसके आत्मनियम से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, और ए में दिया है आत्म अनुशासन और नियंत्रण। तो दोस्तों जैसा कि हमारे जो मनोवैज्ञानिक हुए हैं बंडूरा जी, उन्होंने कहा है कि आत्मनियमन अधिगम उद्देश्य को निर्धारित करना, उसकी प्राप्ति के लिए आवश्यक प्रयास करना और संसाधनों का प्रयोग करना होता है। एक आत्मनियंत्रित अधिगमकर्ता आत्म अनुशासित होता है और उसका अपने कार्य पर नियंत्रण भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत किसने दिया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, और डी में दिया है वाइगोत्स्की। वाइगोत्स्की जी ने सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत दिया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अपने अध्यायों को जल्दी पूरा करने के लिए शिक्षक अपनी पसंद के विद्यार्थी समूह से उत्तरों की अपेक्षा करते हैं, यह किस बात को प्रदर्शित करता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, और ऑप्शन नंबर सी में दिया है दूसरे विद्यार्थियों को समान अवसर से वंचित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस अवस्था को खिलौनों की अवस्था के रूप में जाना जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, और इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है प्रारंभिक बाल्य अवस्था को। नेक्स्ट क्वेश्चन, योग्यता समूहीकरण के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो योग्यता समूहीकरण के बारे में क्या करेक्ट है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है दोस्तों विभिन्न योग्यताओं वाले समूह को ग्रहण करने के लिए शिक्षक बहुस्तरीय शिक्षण बना अपना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा छोटे शिक्षार्थियों के पढ़ने में कठिनाई का संकेत नहीं है? तो कौन सा है जो कि छोटे शिक्षार्थियों के पढ़ने में कठिनाई का संकेत नहीं है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, और ऑप्शन नंबर सी में दिया है शब्दों और विचारों को समझने में कठिनाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिभाशाली विद्यार्थी हैं, जो प्रतिभाशाली विद्यार्थी हैं वो किस टाइप के होते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है अपसारी चिंतक वाले। जो प्रतिभाशाली विद्यार्थी होते हैं वो अपसारी चिंतक वाले होते हैं। जैसा कि एक मनोवैज्ञानिक हुए हैं टॉरेंस, तो उनके अनुसार जो प्रतिभाशाली विद्यार्थी हैं, शिक्षार्थी हैं, वह हैं जो मानव व्यवहार के किसी भी क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हैं। ये समाज के लिए महत्वपूर्ण होते हैं और अपसारी चिंतन सर्जनात्मक शिक्षार्थियों की एक मुख्य विशेषताओं में से एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वंशानुक्रम से संबंधित कारक है? चार ऑप्शन दिए हैं दोस्तों, मैं राइट आंसर पढ़ देता हूं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है आंखों का रंग। जो आंखों का रंग है वो वंशानुक्रम से संबंधित कारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा बुद्धि के मापन में प्रयोग नहीं किया जा सकता है? तो कौन सा ऐसा रीजन है जो बुद्धि के मापन कार्य में प्रयोग में नहीं लाया जा सकता है? वो है दोस्तों 11 का राइट आंसर सी, और सी में दिया है विद्यार्थी की शिक्षक का ध्यान आकर्षित करने की योग्यता। तो जो विद्यार्थी की शिक्षक का ध्यान आकर्षित करने की योग्यता है उसे बुद्धि के मापन में प्रयोग नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा अवलोकन गार्डनर की बुद्धि के सिद्धांत का समर्थन करता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ट्वेल्व का वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए में दिया है मस्तिष्क के एक भाग में हुई क्षति केवल एक योग्यता को प्रभावित करती है, न कि संपूर्ण मस्तिष्क को। तो दोस्तों इसको हम थोड़ा विस्तार से समझ सकते हैं और जल्दी से, क्योंकि इस पे बहुत ही टाइप के अलग से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसा कि गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार मानव की बुद्धि का एक से अधिक तरीकों से परिभाषित किया जा सकता है और उसमें लगभग आठ विभिन्न प्रकार बुद्धि के बुद्धि के निर्माण का या बुद्धि को वर्णन किया जा सकता है। जैसा कि भाष्य बुद्धि, तर्कपूर्ण गणितीय बुद्धि, स्थानिक बुद्धि, शारीरिक गति, संवेदी बुद्धि, संगीत बुद्धि या फिर वैयक्तिक बुद्धि या अंत वैदिक बुद्धि या फिर लास्ट है प्रकृतिवादी बुद्धिमान व्यक्ति। तो इस तरह से आठ प्रकार से इसको व्यक्त किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी हमें याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कारक बाल केंद्रित शिक्षा का आधार है? तो दोस्तों इसमें इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए में दिया है व्यक्तिगत विभिन्नता। व्यक्तिगत विभिन्नता क्या है? बाल केंद्रित शिक्षा का आधार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा वातावरणीय कारक नहीं है जो मानव विकास को प्रभावित करता है? कौन सा ऐसा कारक नहीं है जो मानव विकास को प्रभावित करता है? तो right answer option number C, और सी में दिया है दोस्तों इसका शारीरिक ढांचा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन संज्ञानात्मक विकास का समर्थन करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है संज्ञानात्मक विकास उन्नत और विविधतापूर्ण वातावरण प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भाषा अवबोधन से संबद्ध विकार है। जो भाषा अवबोधन है उससे संबद्ध विकार है कौन सा है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, और सी में जो दिया है सिक्सटीन का सी, तो ये है दोस्तों भाषाघात। भाषाघात इसको इंग्लिश में बोलते हैं एपेशिया। तो दोस्तों जो एपेशिया है, अबेश अबेशिया है वो है दोस्तों एक इस एक प्रकार की आवश्यकता है जिसमें बालक मौखिक रूप से सीख नहीं पाता है, मौखिक ओरली रूप से सीख नहीं पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ZPD के अनुसार एक बालक के खाली स्थान दिया है में शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका है। किस चीज़ में शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है ZPD के अनुसार? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए में दिया है ज्ञानात्मक विकास। तो इसको कंप्लीट कर देता हूँ। ZPD के अनुसार एक बालक के ज्ञानात्मक विकास में शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है या है।
तो दोस्तों जैसा कि इसमें टर्म दिया है जेड पी डी, और मैंने इससे पहले प्रैक्टिस सेट में भी आपको बताया था कि जो जेड पी डी होता है वो इसका जो फुल फॉर्म होती है वो होती है दोस्तों zonal of proximal department, zonal of proximal department. तो दोस्तों यह एक नाम का संभावित विकास का क्षेत्र होता है और इसमें जो शिक्षक की जो महत्वपूर्ण भूमिका होती है वो किसमें होती है दोस्तों, ज्ञानात्मक विकास करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा का संबंध उस विद्यालय शिक्षा अवस्था से व्यवस्था से है जो कि जो शामिल करती है किस चीज़ को। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर बी। और ऑप्शन नंबर बी में दिए हैं बच्चों की शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, भाषीय या किसी अन्य अयोग्यता को अनदेखा करते हुए सभी को शामिल करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बाल विकास एक क्षेत्र है जिसमें जिसमें क्या चीज़ का अध्ययन किया जाता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है 19 का ऑप्शन नंबर डी। क्या है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी। और ऑप्शन नंबर डी में दिया है संज्ञानात्मक, सामाजिक और दूसरी योग्यताओं के संबंध में एक बालक के निरंतर विकास का अध्ययन करता है। तो इस तरह से 19 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर डी। जैसा कि बाल विकास एक क्षेत्र है और उससे संबंधित है संज्ञानात्मक, सामाजिक और दूसरी योग्यताओं के संबंध में एक बालक के निरंतर विकास का अध्ययन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वृद्धि और विकास के बारे में गलत कथन की पहचान करें। तो क्या गलत स्टेटमेंट है इस टॉपिक से रिगार्डिंग वृद्धि और विकास से? तो 20 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी। और ऑप्शन नंबर सी में दिया है दोस्तों विकास के बिना वृद्धि संभव नहीं है और वृद्धि के बिना विकास संभव नहीं है। ये दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 21, और 21 का राइट आंसर है, 21 में क्या दिया है दोस्तों, बुद्धि ज्ञान में पूर्व अधिगम और अनुभवों से प्राप्त होता है। जो बुद्धि ज्ञान है वो किससे पूर्व अधिगम और अनुभवों से प्राप्त होता है। तो क्या चीज़ है वह? वह वह दोस्तों ऑप्शन नंबर ए में दिया है क्रिस्टलीकृत। जो क्रिस्टलीकृत है बुद्धि ज्ञान से पूर्व अधिगम और अनुभव से प्राप्त होता है। तो दोस्तों क्रिस्टलीकृत बुद्धि का संबंध समस्या समाधान के लिए समस्या समाधान के लिए ज्ञान का प्रयोग करने में किया जाता है। तो जो क्रिस्टलीकृत जो टर्म है उसका प्रयोग किसमें किया जाता है? बुद्धि का जो संबंध है वो समस्या समाधान के लिए, यानी कि जो क्रिस्टलीकृत बुद्धि है उसका जो संबंध है समस्या समाधान के लिए ज्ञान का प्रयोग करने में किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विकास की किस अवस्था में एक बालक आत्मकेंद्रित होता है? जो विकास की कौन सी ऐसी अवस्था है जिसमें बालक आत्मकेंद्रित हो जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए में दिया है शैशव अवस्था। तो दोस्तों शैशव काल का जो संबंध है वो बाल्यकाल के प्रारंभिक अवस्था से है, जहां बालक आत्मकेंद्रित दिखाई देता है। इस अवस्था के दौरान बालक अपने परिवार के सदस्यों को पहचानना और अपने आसपास के वातावरण में रुचि लेना शुरू कर देता है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी हमें प्राप्त हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वाइगोत्स्की का विश्वास था कि विकास से पहले होता है कि वो क्या कथन है, क्या विश्वास था, क्या बिलीव था उनका कि जो विकास से पहले क्या होता है वो हमें बताना है। तो 23 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर बी में दिया है समाज। तो वाइगोत्स्की का विश्वास था कि समाज जो होता है वो विकास से पहले होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार द्वारा संचालित विकलांग बच्चों के लिए एकीकृत शिक्षा का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस विद्यालय में बच्चों को शिक्षा के अवसर प्रदान करना है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों 24 का वो है ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए में दिया है नियमित विद्यालय। तो जैसा कि दोस्तों केंद्र सरकार द्वारा आयोजित विकलांग बच्चों के लिए एकीकृत योजना का उद्देश्य नियमित विद्यालयों में विकलांग बच्चों को बिना किसी भेदभाव के शिक्षा के अवसर प्रदान करना है, और यह विकलांग बच्चों की में हीनता की भावना को दूर करने के लिए शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन 25 और 25 में दिया है एक जटिल उपकरण के पुर्जों को जोड़ना। खाली स्थान दिया है बुद्धि का एक उदाहरण है। किसका एक उदाहरण है, किस बुद्धि का एक उदाहरण है? तो 25 का राइट आंसर ऑप्शन सी अस्थानिक, स्थानिक बुद्धि का एक उदाहरण है, जो कि हम जटिल उपकरणों को के पुर्जों को आपस में जोड़ देते हैं, तो ये एक स्थानिक बुद्धि का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कारक बालक के विकास को प्रभावित नहीं करता है? तो दोस्तों फोर ऑप्शन दिए हैं जिसमें राइट आंसर है 26 का ऑप्शन नंबर सी, और ऑप्शन नंबर सी में दिया है उपलब्धियां। जो उपलब्धियां होती हैं वो बालक के विकास को प्रभावित नहीं करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए। एवोल्यूशन का जो मेन पर्पज है वो क्या होना चाहिए? तो 27 का right answer option number D, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है अधिगम की कमियों का पता लगाना और उन्हें दूर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कक्षा में लिंग भूमिका पर चर्चा में इस बात पर बल देना चाहिए कि, तो इसका जो राइट आंसर पढ़ता हूं दोस्तों 28 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है लिंग आधारित मुद्दों को सावधानीपूर्वक और अर्थपूर्ण ढंग से हल करना चाहिए। तो दोस्तों, जैसा कि कक्षा में चर्चा के दौरान लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं करना चाहिए, भूमिकाएं महिला या पुरुष के आधार पर निर्धारित नहीं की जाती, इसका निर्धारण व्यक्तिगत योग्यताओं और कौशलों के आधार पर किया जाना चाहिए। लिंग आधारित मुद्दों को सावधानीपूर्वक और अर्थपूर्ण ढंग से ही हल किया जाना चाहिए। तो इस, इसका जो राइट आंसर हुआ दोस्तों वो हुआ option number B. Next question देखते हैं। बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 में अनिवार्य शब्द का अर्थ है। अनिवार्य शब्द का क्या अर्थ है? तो 29 का जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी है, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है उचित सरकारें उपस्थिति और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेगी। तो जो अनिवार्य शब्द है जो उसका अर्थ दिया है कि उचित सरकारें उपस्थिति और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेगी। Next question and the last question of this video वो है दोस्तों, एक समावेशी विद्यालय निम्नलिखित में से किस प्रश्न पर विचार नहीं करता है? जो समावेशी विद्यालय है वो निम्नलिखित में से किस प्रश्न पर विचार नहीं करता है? तो 30 का जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर सी, और ऑप्शन नंबर सी में दिया है क्या हम बेहतर देखभाल प्रदान करने के लिए विशेष बच्चों का सामान्य बच्चों से अलग करते हैं। जो एक समावेशी विद्यालय है निम्नलिखित में से किस प्रश्न पर विचार नहीं करेगा कि क्या हम बेहतर देखभाल प्रदान करने के लिए विशेष बच्चों को सामान्य बच्चों से अलग करते हैं, जबकि जो समावेशी विद्यालय होता है वो क्या होता है कि उसमें विशिष्ट और सामान्य, जो सामान्य बच्चे होते हैं और जो विशिष्ट टाइप के बच्चे होते हैं उन सभी को एक साथ एक ही प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म पर एक ही जगह एक ही एक ही वातावरण में शिक्षा प्रदान की जाती है। तो दोस्तों इस तरह से हमने इस वीडियो में 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कंप्लीट किया है और आई होप आपसे आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इसको व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप पर शेयर कीजिए। और दोस्तों यदि आप अभी तक मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन मंगलमय हो और इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।